जिसे विकास अच्छा नहीं लग रहा है, वे लोग देश में भी और प्रदेश में भी दंगा, जातीय दंगा भड़काना चाहते हैं, सांप्रदायिक दंगा भड़काना चाहते हैं।
नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। जिस प्रकार से परत दर परत उत्तर प्रदेश के एक शहर हाथरस के पास में हुए एक कथित रूप से बलात्कार, रेप और उसके बाद में हत्या का जो केस है जो खुलता जा रहा है, वैसे वैसे बड़ी बड़ी साजिशों का भी पर्दाफाश हो रहा है। जिस प्रकार से हाथरस के बहाने उत्तर प्रदेश में दंगों की अंतर्राष्ट्रीय साजिश का खुलासा हुआ है, उसके बाद से पूरा का पूरा जो देश है उसके दिलो दिमाग से इस बात का जो परत थी वो हट गई है कि रेप के नाम पर कितनी बड़ी साजिशें इन राजनीतिक और मीडिया के गिद्धों के द्वारा की जा सकती है। वो जो परत जमी हुई थी वो हट चुकी है। यूपी पुलिस ने PFI के चार कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया है और उनके पास से मोबाइल, लैपटॉप और भड़काऊ और बहुत सारे आपत्तिजनक साहित्य, शांति व्यवस्था पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला जब्त किया है। और ये चारों के चारों जो युवक थे ये खास संप्रदाय से ताल्लुक रखते हैं। ये जो चारों के चारों युवक थे ये पत्तलकार बनकर के हाथरस में घुस रहे थे। पकड़े गए युवाओं में से मुजफ्फरनगर के नगला का रहने वाला अतीकुर रहमान है, मलप्पुर का निवासी सिद्दीकी है, बहराइच जिले का जरवल का निवासी है मसूद अहमद और रामपुर जिले की कोतवाली क्षेत्र में रहने वाला है आलम। इन सबको गिरफ्तार कर लिया गया है। अपर पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार ने इसमें बताया है कि सोमवार को पुलिस को सूचना मिली थी कि कुछ संदिग्ध व्यक्ति दिल्ली से हाथरस की तरफ जा रहे हैं। इस पर टोल प्लाजा मांट के पास में संदिग्ध वाहनों की चेकिंग शुरू की गई। स्विफ्ट डिजायर गाड़ी से सवार चार युवकों को वहां पर पूछताछ के लिए उतारा गया और उनका संबंध जो था वो PFI और उसके सहयोगी संगठन campus front of India CFI से होने की जानकारी मिली। पुलिस के अनुसार ये बताया गया है कि उनके कब्जे से मोबाइल, लैपटॉप और शांति व्यवस्था को के ऊपर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला संदिग्ध साहित्य भी बरामद किया गया है और इसके बहाने वहां पर दंगों की साजिश रचने का पूरा का पूरा सिस्टम इन लोगों ने बिठाया हुआ था। अब आप जरा सोचिए कि हाथरस की खबर आते ही जो हिंदू उबल गया था, जो कह रहा था कि किस प्रकार से योगी सरकार और उनकी पुलिस खूनी बन चुकी है, इस सब के पीछे आपको जरा गौर करने की आवश्यकता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर कानून व्यवस्था और यहाँ का जो अभी तक का गुंडे गैंगस्टर्स के खिलाफ जितनी भी कार्रवाई चल रही थी उसको अस्थिर करने का कितना बड़ा इन लोगों के द्वारा सजाया गया पहले से पहले ही प्रोपेगेंडा है, जिसमें कि दीपक शर्मा जी ने जिस समय पर संजय सिंह और उसके लोग जो आसपास थे उनके ऊपर जब स्याही फेंकी थी और कहा था कि PFI के गुंडे वापस जाओ, उसकी वजह यही थी कि कहीं ना कहीं दीपक शर्मा जी और उनके आसपास के लोग और जो उस समय हाथरस के गांव में उपस्थित लोग थे वो लोग जानते थे कि PFI का इसके पीछे बड़ा हाथ है और उनके इस कारनामे के तुरंत बाद ही PFI का ये वाला खुलासा भी हो गया है, जिसमें कि अंतर्राष्ट्रीय साजिश का खुलासा हुआ है और यूपी पुलिस ने बेहद गंभीर धाराओं में इन लोगों के ऊपर मुकदमा दर्ज किया है। 100 करोड़ वाली बात तो आपने सुनी होगी, उस पर भी मैं आऊंगा, लेकिन पहले इस बात पर मैं थोड़ा सा और प्रकाश डाल दूं। ये मुकदमा दंगों की साजिश रचने, प्रदेश में जातीय और सांप्रदायिक दंगे कराने, अराजकता फैलाने, दंगों को, दंगों के बहाने योगी सरकार को बदनाम करने, अस्थिर करने, अफवाहें फैलाने, पीड़ित परिवार को गुमराह करके सरकार के खिलाफ भड़काने, फर्ज, फर्जी तस्वीर जो होती है उनके जरिए फर्जी सूचनाओं, फोटोशॉप्ड तस्वीरों के माध्यम से वहां पर नफरत फैलाने का जो पूरा का पूरा मामला है वो दर्ज किया गया है। यहां पर भी एक फोटोशॉप्ड पिक्चर रिलीज किया गया था जिसमें कहा गया था कि राजपूतों का खून गर्म होता है, उनसे गलतियां हो जाती हैं, ऐसा योगी जी कह रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं कहा गया था। और इस तरीके की जो पोस्ट हैं वो बहुत ज़्यादा नफरत और सरकार के खिलाफ असंतोष पैदा करने वाली हैं और इनसे होता क्या है, आपसी रंजिश बढ़ती है। पीड़ित परिवार को सरकार के खिलाफ भड़काने, सोशल मीडिया पर झूठे, आपत्तिजनक, संवेदनहीन और बेहद भड़काऊ पोस्ट डाल करके लोगों में बहुत अधिक तर जातीय नफरत पैदा करने, गलत और अप्रामाणिक सूचनाएं सार्वजनिक करके यूपी को दंगों की आग में झोंकने का जो प्रयास है उसमें भी मामला दर्ज हुआ है। इन तमाम सारे प्रयासों से एक जो पूरा वर्ग है इसमें संघर्ष पैदा करके यूपी की लोक व्यवस्था छिन्न भिन्न करने का मुकदमा भी इसमें दर्ज किया गया है। हाथरस के चंदपा थाने में आईपीसी की जो धारा 109 यानी कि अपराध के लिए उकसाने, 124 ए देश की एकता और अखंडता को खतरा पहुंचाने की कोशिश यानी कि राजद्रोह, 120 बी यानी कि षड्यंत्र, एक सौ तिरपन ए धर्म, भाषा और जाति के आधार पर विद्वेष फैलाने, एक सौ तिरपन बी राष्ट्रीय अखंडता पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाले बयान, एक सौ पिचानवे यानी कि झूठे जो साक्ष्य होते हैं उनको गढ़ना, एक सौ पैंसठ कूट रचना और एक सौ अड़सठ कूट रचित दस्तावेजों का प्रयोग करना, एक सौ पाँच सौ एक यानी कि मान हानिकारक मुद्रण करना, 505 भय का माहौल बनाने वाले बयान देना और सूचना प्रौद्योगिकी संशोधन अधिनियम 2008 की धारा सड़सठ सड़सठ समेत कुल 20 धाराओं में रविवार को मुकदमा दर्ज किया गया है। इसके साथ ही साथ आपको भी पता है कि कांग्रेस का व्यक्ति था जो परिवार के ऊपर दबाव बना रहा था कि आपको बयान बदलना है। एक पत्तलकार थी आज तक की इंडिया टुडे की, उनके ऊपर भी राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जैसा कुछ धारा उनके ऊपर लगाई जा रही है, ऐसा हमें अभी कुछ इनपुट मिला है।
साथ ही साथ ये भी जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि हाथरस कांड में जारी सियासी घमासान के बीच में जो जांच एजेंसियां हैं उनको अहम सुराग भी मिले हैं। जांच एजेंसियों के मुताबिक योगी सरकार को दंगों की आग में झोंकने के लिए राष्ट्र विरोधी तत्वों ने अमेरिका की ही तर्ज पर रातों रात जस्टिस फॉर हाथरस विक्टिम इस नाम से एक वेबसाइट बनाई। इस वेबसाइट के जरिए गलत सूचनाएं प्रचालित करके माहौल बिगाड़ने की कोशिश की। इतना ही नहीं, इस वेबसाइट के जरिए अफवाहों को फैलाने के लिए विदेशों से तकड़ी फंडिंग भी की गई है। जांच एजेंसियों के छापे के बाद में फिलहाल वेबसाइट को बंद कर दिया गया है, लेकिन पुलिस के पास में इसके सारे कंटेंट मौजूद हैं। और इसकी फंडिंग कहां से हुई है? इस्लामिक देशों से। जांच एजेंसियों के मुताबिक वेबसाइट के जरिए विरोध प्रदर्शन की जानकारी दी जा रही थी। इतना ही नहीं, इस वेबसाइट के तार एमनेस्टी इंटरनेशनल से भी जुड़े होने के संकेत मिले हैं। मैंने अभी तकरीबन पाँच छः दिन पहले एमनेस्टी के ऊपर एक वीडियो बनाया था, किस प्रकार से वो भारत तोड़ो अभियान में संलिप्त है और एमनेस्टी को भारत से पूरी तरीके से उसका बोरिया बिस्तर समेट दिया गया है। लेकिन यूके में रहकर भी एमनेस्टी भारत में अस्थिरता का माहौल बना सकती है और योगी मोदी सरकार को गिराने के लिए वो अपने एड़ी चोटी के जोर लगाएगी। इसके लिए उसने इस्लामिक देशों के साथ में भी हाथ मिला लिया है और इसकी फंडिंग की भी जानकारी सुरक्षा एजेंसियों को मिली है। वेबसाइट में बहुत सारे फर्जी आईडी से सैकड़ों लोगों को जोड़ा गया है और मदद के बहाने फंडिंग भी जुटाई गई है। फेक नाम से वहां पर फंडिंग जारी है और ब्लैक को व्हाइट वहां पर किया जा रहा है। इतना ही नहीं, कुछ नामचीन लोगों के सोशल मीडिया अकाउंट्स का भी इस्तेमाल उसमें किया गया है। वेबसाइट बनाने में PFI और एसडीपीआई की भूमिका भी सामने आई है। बताया गया है कि दंगे के बाद में किस प्रकार से दंगों से हमने बचना है और जब पुलिस वहां पर लाठीचार्ज करती है तो किस प्रकार से हमको उनको धोखा देना है। वेबसाइट के ऊपर विरोध प्रदर्शन की आड़ में देश और प्रदेश में दंगे भड़काने और दंगों के बाद में बचने का तरीका भी बताया गया है। इतना ही नहीं, अफवाहें फैलाने के लिए मीडिया और सोशल मीडिया के दुरुपयोग की भी वहां पर बातें की गई हैं। अमेरिका में हुए दंगों की तर्ज पर ही यूपी की घटना को लेकर के जिस प्रकार से वहां एक जो बताया था ना कि ब्लैक लाइफ मैटर्स, इसी प्रकार से यहां पर लिखा गया है कि Dalit life matters. Dalit life matters सिर्फ वहां पर होती है जहां पर यूपी हो और जहां अभियुक्त जो है वो सवर्ण होना चाहिए। यहीं पर बलरामपुर में यही जो घटना है वो दलित बेटी के साथ में मुस्लिम ने की है, वहां पर दलित लाइफ मैटर नहीं करती है। वहां पर ना ही तो पिंकी पहुंचती है और ना वहां पर डोगा भाई पहुंचते हैं और ना ही वहां पर इनका जो चाटुकार है चंद्रशेखर रावण वो पहुंचता है। लेकिन हाथरस में सब पहुंच जाते हैं क्योंकि वहां पर उसके नाम पर इस्लामिक देशों से फंडिंग होती है। इस्लामिक देशों से फंडिंग सोहेब के नाम पर थोड़ा ही ना होने वाली है। यहाँ पूरे जातीय दंगे भड़काने की पूरी पूरी तैयारी थी। बहुसंख्यक समाज में फूट डालने के लिए मुस्लिम देशों और इस्लामिक कट्टरपंथी संगठनों से पूरा पैसा आया है। सीएए हिंसा में शामिल उपद्रवियों और राष्ट्र विरोधी तत्वों ने Yogi से बदला लेने के लिए यह वेबसाइट बनाई थी। वेबसाइट में यह भी बताया गया है कि चेहरे पर मास्क लगा करके पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों का विरोध करें ताकि आप पहचान में भी ना आएं। यानी कि Yogi जी ने कहा था कि जो हम तुम्हारे फोटो ले लेंगे और फिर चौक चौराहों पर लगाएंगे और तुमसे ही वसूली करेंगे, उसका भी वहां पर तरीका बताया गया है। बहुसंख्यकों में फूट डालने के लिए प्रदेश में नफरत का बीज बोने के लिए वेबसाइट पर तरह तरह की बहुत सारी तरकीबें बताई गई हैं। फेक हिंदुओं के नाम से अकाउंट बना करके, राजपूत के नाम से अकाउंट बना करके, ये सारी की सारी चीज़ें किस प्रकार से हमने दलितों के खिलाफ दंगा भड़काना है, उनके खिलाफ नफरत भड़कानी है, वो सारी ट्रेनिंग्स यहाँ के माध्यम से दी गई थी। रविवार की देर रात जैसे ही छापेमारी शुरू हुई, रात को ही यह वेबसाइट बंद हो गई। मीडिया और सोशल मीडिया के जरिए फेक न्यूज़, फोटोशॉप्ड तस्वीरें, अफवाहें, एडिट एडिटेड कुछ विजुअल्स, इन सब को दंगा भड़काने के लिए इस्तेमाल किया गया था। और साथ ही साथ यही नहीं, सौ करोड़ की फंडिंग के बारे में तो पहले ही जांच एजेंसियों ने आप लोगों को बता दिया है। अब इसके अलावा आपको ऐसी और कौन सी चीज़ चाहिए जो आपको ये समझाने के लिए पर्याप्त हो सके कि किस प्रकार से हाथरस को एक पूरे प्लांट तरीके से बनाया गया है। एक हफ्ते का समय लिया गया है ताकि यहाँ पर जो बहुसंख्यक समाज है, खास तौर पर जो सवर्ण समाज है, उनके खिलाफ किस प्रकार से दलितों को भड़काया जा सके, दलितों के खिलाफ सवर्णों को भड़काया जा सके। आप जरा सोचिए कि वो बच्चा, वो लड़का जो उस बहन के लिए पानी लेकर के आया होगा, उसी के ऊपर जब रेप का इल्जाम लगा होगा तो उसके दिल पर क्या गुजरी होगी। जिस समय उसको जेल में डाला गया होगा उसके दिल पर क्या गुजरी होगी। एक व्यक्ति जो उस लड़की से प्रेम करता होगा उसी के ऊपर उसी के रेप का इल्जाम लग जाए तो उस पर क्या गुजरी होगी। जांच एजेंसियां भी जांच कर रही हैं, इसमें कुछ भी कहना बहुत आतुरता होगी, लेकिन कुछ जांच करने वाली स्वतंत्र संस्थाओं का यह तक कहना है कि बेटी की हत्या खुद उसकी फैमिली ने की है। मैं कुछ दिनों से ये भी सुन रहा हूं कि कोई अपनी फैमिली में किसी लड़की की हत्या कैसे कर सकता है, ऑनर किलिंग में हो सकता है। कोई व्यक्ति कैसे मरते समय झूठ बोल सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है कि उसको मरने का पता ही ना हो और जैसे ही उसने झूठ बोला हो अपनी फैमिली को बचाने के लिए या फिर किसी अन्य लालच के लिए, उसके बाद में उसको मार दिया गया हो। हो सकता है कि वो उसको खुद ना पता हो कि वो मरने वाली है, हो सकता है कि वो रिकवर कर रही हो, लेकिन जैसे ही उसने कुछ बोला उसके बाद में उसको मार दिया गया हो ताकि ये प्रोपेगेंडा रचाया जा सके कि मरता व्यक्ति झूठ नहीं बोल सकता है। और इसी वजह से अब लड़की की फैमिली वाले ये ड्रामा कर रहे होंगे कि भैया हम तो अपना नार्को टेस्ट नहीं कराएंगे, हम तो अब ये जांच जो सीबीआई जांच है वो नहीं कराएंगे, भला हमारे घर से ही लड़की गई और हम ही जांच कराएं। ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं आप लोगों को थोड़ा समझना चाहिए। नहीं तो आप मुझे जरा बताइए कि यदि कोई मुस्लिम आपको ये कह रहा है कि इस्लामिक देशों में सख्त नियम बना हुआ है किसी भी रेपिस्ट के लिए, उन मुसलमानों से ये भी पूछे कि काफिर के साथ में रेप के लिए क्या नियम है। आपको स्पष्ट तौर पर मैं बता दूं कि काफिर के साथ में रेप को जायज बताया गया है और ये मैं नहीं कह रहा हूं, मुस्लिम महिला कह रही है। पिन कमेंट में लिंक दे रहा हूं, पूरी वीडियो आप उसकी सुने, आपको पता लग जाएगा कि किस प्रकार से महिलाओं के खिलाफ यदि रेप होता है उसमें स्वयं इस्लामिक देश भी केवल और केवल तब सजा दे सकते हैं जब उसकी गवाही कोई पुरुष दे दे। गवाही की बात मैं करूंगा और बात करूंगा मैं भाई अखिलेश की, जिनको कि यूएई की गवर्नमेंट ने अभी कैद किया हुआ है ब्लास्फेमी के चलते हुए। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं। ये वीडियो यदि आपको जानकारी से भरपूर लगे और आपको लगता है कि हाँ प्रोपेगेंडा था और वो अब टूटने जा रहा है, तो इस वीडियो को सबके साथ में शेयर अवश्य करें। सत्य सनातन आपका अपना प्लेटफॉर्म है, इसको स्प्रेड करें, लोगों तक पहुंचाएं। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।